तो आज की हमारी इस ऑनलाइन क्लास में हम आपके साथ डिस्कस करने जा रहे हैं एडवांस Excel में पिवट टेबल की बात करेंगे। तो पहले जान लीजिए कि पिवट टेबल आखिर है क्या। तो पिवट टेबल के बारे में अगर मैं बताऊं आपको तो पिवट टेबल बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है सर। क्यों? क्योंकि पिवट टेबल के साथ ही आप अपने रिपोर्ट्स को ऑटोमेट कर सकते हैं, अपने रिपोर्ट्स को क्रिएट कर सकते हैं, किसी भी तरह की रिपोर्टिंग वगैरह कर सकते हैं। अगर हम रिपोर्ट की डेफिनेशन की बात करें तो रिपोर्ट की जो डेफिनेशन होती है वो होती है समरी ऑफ the data. आप कोई भी रिपोर्ट बनाते हैं उसमें बहुत सारी चीज़ें आप लगाते हैं, लेकिन उसका मेन फंक्शन क्या होता है, वो किसी न किसी लेजेंड के ऊपर, किसी न किसी आइटम के ऊपर समरी होता है। जैसे मान लीजिए कि आपको ईयरली रिपोर्ट बोला गया, तो ईयरली रिपोर्ट जो क्या होता है, ईयरली रिपोर्ट होता है आपका <clears throat> year के हिसाब से आपके data का सम ऑफ समरी होता है। बाद में बहुत सारे कैलकुलेशन करके आप निकालते हो, लेकिन होता तो वही है। तो पिवट टेबल की अगर डेफिनेशन बात करें तो पिवट टेबल होता है कि अगर हम माइक्रोसॉफ्ट जो डेफिनेशन देता है उसकी बात करें तो we can use the pivot table of the analyse the data, summarise the data and represent of the data. तो आप अपने रिपोर्ट 60% के ऐसे रिपोर्ट होंगे जिसमें डायरेक्टली इनडायरेक्टली आप पिवट टेबल का इस्तेमाल करेंगे ही करेंगे। सो पिवट टेबल काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसलिए इसको मैं थोड़ा सा स्लोली पढ़ाऊंगा और प्रैक्टिस के साथ पढ़ाऊंगा। साथ में मैंने इससे स्टार्ट करने से पहले आपको मैंने 4-5 वीडियो दिए थे देखने के लिए, I think आपने उसको देखे होंगे।
हाँ सर, कम्प्लीटली देखा सर।
चलिए स्टार्ट करते हैं। तो पिवट टेबल लगाने से पहले पहले data को समझना होता है, क्योंकि आप data पे एनालाइज कर रहे हैं तो data को समझना काफ़ी ज़रूरी होता है। तो आपके सामने जो data यहाँ दिख रहा है, जो सामने आपको data दिख रहा है, ये जो data है ये है एक सेल्स का data है, समझ लीजिए, ठीक है। इसमें कस्टमर का नेम है, इंडस्ट्री है, रीजन है, प्रोडक्ट है, उसकी एस्टिमेटेड रखा गया था इतना, एक्चुअल में वो बिका इतना, किस क्वार्टर के, किस ईयर के और कौन सा सेल्स पर्सन था। data आप समझ लिए। data को समझने के बाद आगे बढ़ते हैं। अब हम बात करेंगे पिवट टेबल लगाने से पहले हम data में क्या देखते हैं। सबसे पहला, आपका कोई हेडिंग ब्लैंक नहीं होना चाहिए। अगर हेडिंग ब्लैंक है तो पिवट टेबल लगेगा ही नहीं, और लगेगा तो थोड़ी सी कंफ्यूजन देगा, तो इसका आप ध्यान रखिएगा। ओके, अब इसमें आगे बढ़ते हैं। पिवट टेबल से पहले data को सिलेक्ट करने की जरूरत है या नहीं है। अभी इस पे अगला क्वेश्चन हमारा आता है कि data को सिलेक्ट करने की जरूरत है या नहीं है। वो डिपेंड करता है data के ऊपर। अगर आपका data पूरी तरह से ब्लैंक है, जैसे ये रहा आपका ब्लैंक, पूरी तरह से ब्लैंक है, तो आपको सिलेक्ट करना पड़ेगा। नहीं सिलेक्ट करेंगे तो आपका इतना नहीं लग जाएगा, क्योंकि पिवट टेबल कंट्रोल ए को एक्सेप्ट कर लेता है डिफॉल्ट। कोई ब्लैंक नहीं है तो सिलेक्ट करने की जरूरत नहीं है। कर्सर रखिए, इंसर्ट पे आए और पिवट टेबल आपके सामने दिख गया data. अब मुझे इसमें से टोटल चाहिए, जैसे मुझे चाहिए customer wise revenue, sorry product wise revenue चाहिए, एक्चुअल रेवेन्यू। तो मैंने प्रोडक्ट को रो में रखा, हम कॉलम में भी रख सकते हैं, तो कॉलम में आपका कॉलम वाइज आएगा, इसलिए हमने रो में रखा। फिर एक्चुअल रेवेन्यू को हमने रख दिया वैल्यू के अंदर, एक्चुअल को हमने वैल्यू के अंदर रख दिया, ये आपका data बन गया। अगर आप यहाँ चेंज करना चाहो तो यहाँ से आप इसे रिमूव भी कर सकते हो, और मैं रीजन को रख सकता हूँ, रहा रीजन हमारा। अब ये समरी आ गया, मतलब कि आप अगर data में देखेंगे तो आपका रीजन कई बार रिपीटेड है, बट data नहीं, सिंगल टाइम आया। ओके, अब जैसे कि यहाँ पे नेम है, रेवेन्यू है, टोटल वगैरह दिख रहा है आपको, तो नेम जो है आपका रो लेवल है, उसको मैं यहाँ पे कर देता हूँ रीजन, इसको मैं चेंज कर सकता हूँ, ध्यान रखिएगा। फिर यहाँ पे सम ऑफ है, इसको हम कर सकते हैं कि टोटल। अब इसको फॉर्मेटिंग की बात हुई तो आप फॉर्मेटिंग यहाँ इसको भी कर सकते हैं, ये सब फॉर्मेटिंग कर सकते हैं। यहाँ से जो फॉर्मेटिंग नॉर्मल हम जब अपने data को फॉर्मेटिंग करते हैं वो कर सकते हैं, लेकिन नॉर्मल data की फॉर्मेटिंग के लिए हम आपको सजेस्ट नहीं करेंगे। रीजन ये है कि क्या होता है कि हमारे जो data है, हम रिपोर्ट को एज ए पिवट टेबल भी भेज देते हैं, हम अपने रिपोर्ट को एज ए पिवट टेबल भी भेज देते हैं। दूसरी चीज, जब हम रिपोर्ट में मैनुअल फॉर्मेटिंग करते हैं तो वो पिवट से लिंक नहीं होता है। कल के डेट में data आपका बढ़ गया या घट गया तो पिवट आपका बढ़, फॉर्मेटिंग आपकी बढ़ेगी घटेगी नहीं, तो उस केसेस में दिक्कत होता है। हमेशा तो नहीं, कुछ केसेस में दिक्कत होता है। इसलिए मैं अपने स्टूडेंट को फॉर्मेटिंग की सलाह देता हूं कि पिवट टेबल पे क्लिक कीजिएगा तो यहीं पे आपको डिजाइन दिखेगा और इसी डिजाइन में ये रहा आपका पिवट टेबल का स्टाइल। ठीक है, अब यहां से अपना स्टाइल सिलेक्ट कर लीजिए। ओके, अब जैसे मान लीजिए कि मैं इसको सिलेक्ट कर लेता हूं या इसको कर लेता हूं, चलिए ये रहा। अब बात करते हैं विजुअलाइजेशन का, कि पिवट टेबल को थोड़ा सा और इफेक्टिव दिखाना है। इस पर क्लिक कीजिए। आप पिवट टेबल एनालाइज में या फिर नॉर्मल जो इंसर्ट में जो चार्ट लगाते हैं उसी समय आप इस चार्ट को सेलेक्ट कर लीजिए। ये रहा आपका चार्ट, और चार्ट का भी अपना डिजाइन है। यहाँ पे जाके देखेंगे तो बहुत सारे चार्ट के डिजाइन्स आपको दिखेंगे। अपना चार्ट का डिजाइन सेलेक्ट कीजिए एंड यहाँ पे आप अब जिसको मेल करना चाहते हैं उसको आप मेल कर सकते हैं। ठीक है,
जी सर।
तो पिवट टेबल का ये तरह से रिपोर्ट आपका आ गया। अब चलिए कुछ और इसके Tricks के बारे में जानते हैं। इंसर्ट पिवट टेबल ओके किया हमने, जस्ट एक नई शीट पे चला गया। हर बार नई शीट पे जाता है लेकिन उसको रोका जा सकता है, नीचे होता है सिलेक्शन, हम बताएंगे आपके साथ। अब यहाँ पे आपके फील्ड होते हैं, इस फील्ड को उठा के इन चारों में से एक के अकॉर्डिंग रखना पड़ता है। अब जैसे कि मान लीजिए मैं रीजन को रो वाइज रख दिया तो ये आपका रो वाइज आ गया। अब मुझे क्वार्टर भी चाहिए, मुझे क्वार्टर और रीजन दोनों का डिटेल चाहिए, तो हमने क्वार्टर को रख दिया कॉलम में, तो मैं ये हमारा मैट्रिक्स रिपोर्ट बन जाएगा। और एस्टिमेट यहाँ एक्चुअल रेवेन्यू को हमने रख दिया इसमें वैल्यू में। अब वैल्यू में क्यों रखा? क्योंकि मुझे इसके ऊपर कैलकुलेशन करना है। जो भी कैलकुलेटिव data, टोटल, सम, इस तरह का जो है वो हमेशा वैल्यू में जाएगा। तो हमारा इस तरह से मैट्रिक्स पिवट टेबल रिपोर्ट बन गया। अब एक चीज ध्यान रखिएगा कि हमने क्वार्टर को कॉलन में रखा है, तो आप कॉलम में वैल्यू रखने से पहले डिसाइड ये आप जो है एक बार चेक कर लें कि इसके अंदर नंबर ऑफ आइटम ज़्यादा तो नहीं है। जैसे मान लीजिए मैंने इसको हटाया और मैंने कस्टमर को रख दिया, तो क्या होगा कि इतने सारे आपको दिख रहे हैं कस्टमर आ गए। तो इस तरह से लेफ्ट टू राइट को नेविगेट करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है, इसलिए इसको अवॉइड कीजिए। आप बोलेंगे सर मुझे ज़रूरत है तो क्या करें, तो आप मैट्रिक्स मत बनाइए। आप जैसे मान लीजिए मेरे पास प्रोडक्ट ही है तो मैं प्रोडक्ट को रीजन के नीचे रख दिया, तो कुछ इस तरह का रिपोर्ट आ जाएगा। और यहाँ आपको दिख रहा होगा प्लस और माइनस का ये कोलैप्स। यहाँ पिवट टेबल में आइए, ये देखिए आपका होता है कोलैप्स एंड एक्सपैंड। तो अगर बहुत बड़ा होगा तो उसको समरी करके छोटा कर देगा। अब मुझे मान लीजिए मिडल ईस्ट को देखना है, तो जैसे मिडल ईस्ट पे क्लिक करूंगा तो मुझे यहाँ पे पूरा का पूरा दिख जाएगा, ठीक है। दूसरी चीज़ मैं पता भी देना चाहता हूँ कि मिडल ईस्ट में प्रोडक्ट 4 को 1342 सेल्स हुई है, कौन कौन सेल है, बस आपको क्या करना है, इस पर डबल क्लिक करना है। डबल क्लिक करते ही क्या करेगा, एक नई सीट पे इसको कॉपी पेस्ट कर देगा। ओके,
जी।
तो इससे फायदा क्या हुआ आपका कि आपको data अगर मान लो कभी किसका उठाना है तो आपको यहाँ एक एक जाके यहाँ फिल्टर करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। ओके,
जी सर।
तो ये हमारा ये आ गया। अब दूसरी चीज़ क्या होती है कि ये तो ठीक है चलो, तो ये आप ये रिपोर्ट तभी बनाएंगे ना जब हमारा पिवट में ही रिपोर्ट भेजना है, लेकिन हर बार हम पिवट में रिपोर्ट नहीं भेजते, उसको कॉपी करके कहीं और ले आते हैं, फिर उस पर अपनी कैलकुलेशन करते हैं। क्या सर?
जी।
तो अब मान लीजिए कि मैंने इसको एक्सपेंड कर दिया। अब यहाँ पे मान लीजिए कि आपने इसको कॉपी किया और किसी अनदर शीट पे ले आके आपने इसके पेस्ट वैल्यू कर दिया। अब आपको यहाँ पे प्रोडक्ट और आपका रीजन पता नहीं चल रहा ना,
जी।
तो अब मुझे क्या करना है कि अलग अलग करना है। मुझे पहले एक कॉलम होना चाहिए जहाँ पे रीजन, दूसरे कॉलम में हमारा प्रोडक्ट और तीसरे कॉलम में हमारा रेवेन्यू होना चाहिए। उस केस में क्या करेंगे, राइट क्लिक करेंगे यहाँ पे पिवट टेबल ऑप्शन पे और यहाँ डिस्प्ले पे क्लासिकल पिवट टेबल लेआउट। एक तो तरीका यह है, दूसरा तरीका है कि आप डिजाइन में चले जाएं, यहाँ पिवट टेबल लेआउट में एक कॉम्पैक्ट की जगह पे आउटलाइन टेबुलर को सिलेक्ट कर लेंगे तो भी आपका इसी तरह का आएगा। ओके, अभी आपका टोटल कॉलम है, दिख रहा होगा। अब मुझे टोटल नहीं चाहिए तो राइट क्लिक कीजिए और यहाँ देखिए सब टोटल रीजन दिख रहा है, इस पर क्लिक कीजिएगा तो अनचेक हो जाएगा। वापस लाना है तो सब टोटल रीजन पे क्लिक कीजिए, ये वापस आ जाएगा। ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। और दूसरा, ये तो चलो ठीक है, लेकिन क्या है कि इसे आप कॉपी करके ले जाएंगे इस एरिए को तो ये यहाँ पे दिक्कत हो जाती है। जैसे कि मान लीजिए हमने अपने पिवट टेबल को कॉपी किया और यहाँ पे हमने उसको पेस्ट कर दिया, पेस्ट वैल्यू। अब प्रॉब्लम क्या है कि ये तो data छोटा है लेकिन कभी बड़ा हो सकता है, तो फिल्टर वगैरह लगाने में दिक्कत होती है, क्योंकि इस पर तो फिल्टर लग जाता है हमारा पिवट पे, लेकिन इस पे यहाँ पे दिक्कत होती है। तो हम चाहते हैं कि ये यहाँ से इस तरह से नीचे की तरफ ड्रैग हो जाए, रिपीट हो जाए। तो उसके लिए भी आपके पिवट टेबल के डिजाइन में जाइएगा, यहाँ आपको दिख जाएगा repeat all item label, repeat all item label. देखिए यहाँ पे रिपीट हो गया। ओके, अब मुझे इसके बीच में एक स्पेस भी चाहिए, तो यहाँ insert blank line after each item सामने है।
जी।
अब मुझे इसमें क्या करना है, <clears throat> सब हटाना है वापस, तो रिमूव, और यहाँ पे do not repeat item label. मुझे इसको मर्ज करना है, तो अगर मर्ज करते हैं तो ये आपको मर्ज नहीं करने देगा। कैसे मर्ज करें, right click, pivot table options, और यहाँ आपका मर्ज हो गया, मर्ज एंड ओके। क्लियर है?
Clear sir.
अब इसमें एक चीज और देखिए कि टोटल वगैरह जो है मुझे हटाना है, टोटल नहीं रखना है। Right click, pivot table option, total and filter पे चले जाइए और यहाँ से हटा दीजिए टोटल अपना, हट गया। और साथ में आप क्या करेंगे इसमें, मेरे साथ में क्या करना है कि जो हमने बताया था अभी आपको कि मैं जब डबल क्लिक करता हूँ तो मुझे data यहाँ दिख जाता है। बट यहाँ एक प्रॉब्लम है। प्रॉब्लम क्या है कि बहुत सारे लोगों की हैबिट होती है डबल क्लिक करने की सीट के ऊपर, आपकी भी है सर।
हाँ सर।
तो डबल क्लिक करने की जो हैबिट होती है उसमें क्या होता है कि गलती से डबल क्लिक होता है, लेकिन वो क्या हो जाता है, उस पर डबल क्लिक होते हैं रिपोर्ट आ जाती है, एक नई सीट ऐड हो जाती है।
हर बार शीट हम्म।
ये दिक्कत करता है ना।
जी।
तो हम चाहते हैं कि डबल क्लिक करने वाला ऑप्शन रिमूव हो जाए। राइट क्लिक किया, पिवट टेबल ऑप्शंस, और यहाँ पे data पे अनेबल शो डिटेल्स दिख रहा है, अनचेक कर दीजिए एंड ओके, आपको यहाँ दिख जाएगा। Bhuvan ji good morning,
Sir good morning.
क्या हुआ बड़ी जल्दी ज्वाइन कर लिया आपने?
नहीं नहीं, वो मुझे पता था प्राइवेट करवाओगे, इसलिए मैं सोचा इवनिंग में करूंगा कवर, जो रहेगा।
ठीक। हाँ दीपक शर्मा जी, शाम में 6 बजे आप कंफर्टेबल हैं?
हाँ सर, कोई इशू नहीं है।
तो एक काम करते हैं ना, इस 6 बजे मेरे बैच को मैं ख़त्म ही कर देता हूँ, सबको शाम को बुला लेता हूँ। भुवन जी आपको दिक्कत तो नहीं शाम में?
नहीं, अभी तो कोई दिक्कत नहीं, जब फ्यूचर में कुछ काम हो गए तो फिर तब होगा दिक्कत, अभी कोई दिक्कत नहीं है।
फ्यूचर में काम दे तो फिर देख लेंगे, सुबह शाम तो Excel ही पढ़ाते हैं, कोई ना कोई बैच तो मिल ही जाएगा।
हाँ, कोई दिक्कत नहीं है, कोई इशू नहीं है अभी।
क्योंकि किलोसी सिन्हा जी भी बोल रहे थे शाम में ज्वाइन करेंगे, और सर्वेश का भी शायद शाम में ज्वाइन करेगा वो भी। तो मैं ग्रुप में मैसेज डाल देता हूँ कल से शाम को
सर रेगुलर शाम को करेंगे क्या इसको?
रहेगा। हाँ
सर रेगुलर तो प्रॉब्लम, हाँ, मुझे प्रॉब्लम रहेगा फिर।
नहीं, जब तक आपके office नहीं खुलती है तब तक की बात कर रहा हूँ।
हाँ, 31st तक तो कोई इशू नहीं है, 31st तक तो मैनेज हो जाएगा, उसके बाद।
हाँ, और office 31st के बाद आपकी खुल जाती है, अगर प्रॉब्लम होती है तो फिर हम देख लेंगे टाइम,
ठीक सर।
ठीक है ना। क्या ना इसमें कंफ्यूजन हो रहा है कि आधे लोग अब जैसे आप देखिए कि आप आ गए, अब भुवन जी लेट आए, अभी शाम में ज्वाइन करेंगे, तो थोड़ी सी कंफ्यूजन हो जाती है मुझे भी,
जी जी।
ठीक है ना।
सर इसमें एक क्वेश्चन पूछना चाहता हूँ, जैसे पिवट टेबल में जो मैं देख पा रहा हूँ, अपने data के साथ इसमें लिंक नहीं दिखा रहा है कहीं पर भी।
हाँ तो data के साथ लिंक है।
नहीं नहीं, यहाँ तो लिंक है, जैसे आप क्लिक करते हैं किसी भी वैल्यू पे तो Excel में जैसे लिंक दिखाता था किस सीट से आपका वैल्यू आया है।
नहीं देखिए होता क्या है इसमें, इसका प्रॉपर्टी समझिए, इसमें हम पिवट टेबल लगाते हैं ना, तो इसमें क्या करता है कि इस पूरे data को कॉपी करके अपने बैकएंड में रख लेता है
जी। ओके।
और फिर उसके ऊपर पिवट लगाता है। फिर जब जब हाँ
इसका मतलब अगर मैं केवल इसी शीट को अगर मैं सेंड करूंगा किसी को तो मुझे पूरी data शीट उनको सेंड करने की जरूरत नहीं है।
जरूरी नहीं है। अगर मैंने इस सीट को देखिए यहाँ से राइट क्लिक किया, मूव एंड कॉपी, और नई फाइल में ले जाता हूँ, नई फाइल में आ गया ना सर। तो अब देखिए इसमें कोई data शीट नहीं है, फिर भी पिवट काम करेगा,
ओके।
ठीक है ना, क्योंकि अपने बैकएंड में data को कॉपी करके रख लेता है।
ओके,
Okay sir.
तो अब इसमें क्या होता है कि अब इसमें अपडेट कैसे होगा, जैसे मान लीजिए कि मैंने data में अगर यहाँ पे 1500 कर दिया मैंने इसको, ये अपडेट कैसे होगा हमारा पिवट, हमें रिफ्रेश करना होता है। जैसे अपने पिवट को रिफ्रेश करते हैं वो वापस data को कॉपी करके पेस्ट कर लेता है।
लेकिन सर रिफ्रेश तो ये केवल इसी में कर पाएगा ना जिसमें मेरी data सीट अवेलेबल है। जो सीट मैंने सेंड कर दिया किसी को मेल के थ्रू, उसको अपडेट करो।
नहीं तो रिफ्रेश करेगा तो उसको data का लिंक ही नहीं मिलेगा, तो फिर वो एरर देगा
हाँ, उसको लिंक नहीं मिलेगा ना उसको।
नहीं। ठीक है,
जी।
तो ये अपना data अपना पास स्टोर कर लेता है सीट से। सीट ऐसा नहीं कि सीट है, जैसे अब मान लीजिए कि जैसे हम लोग नॉर्मल लिंक करते हैं, हमने इस पर क्लिक किया, एंटर किया, अब मैं इसको डिलीट कर दूंगा तो ये हमारा एरर हो जाएगा। ये system पिवट में नहीं होता है, पिवट में इसको अपने पास data मॉडल के अंदर में।
ओके।
ठीक है,
Okay sir.
अब मैं ये फाइल आपको भेज रहा हूँ, आपको मुझे आज की क्लास के अकॉर्डिंग इसके 10 एग्जाम्पल आपको मुझे देने हैं। ठीक है, और शाम को 6 बजे ज्वाइन कर लीजिएगा।
ठीक।
शाम को 6 बजे हम कैलकुलेशन पढ़ेंगे पिवट टेबल में कि पिवट टेबल के अंदर में हम क्या कैलकुलेट करते हैं, कैसे कैलकुलेट करते हैं।
ठीक।